दोस्तों, इस वीडियो में हम kcc यानी किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में डिस्कशन करेंगे। इस वीडियो में हम एक एक करके सारी चीजें डिस्कस करेंगे कि जी kcc का जो लोन है वो कैसे मिलता है, किस फार्मर को मिलता है, ज्यादा से ज्यादा kcc का लोन कितने का हमें मिल सकता है। अच्छा जी, जो आपके पास जमीन है क्या वो बैंक के पास गिरवी रखनी जरूरी है या बिना जमीन को गिरवी रखे ही kcc का लोन मिल जाता है। इसके साथ साथ मान लो अगर किसी फार्मर ने, हम ये भी डिस्कस करेंगे कि अगर मान लो किसी भी फार्मर ने किसान क्रेडिट कार्ड ले लिया, अभी बैंक से लोन ले लिया और किसी भी कारणवश मान लो वो बैंक का पैसा अब नहीं रिपे कर पा रहा, तो उस केस में बैंक क्या एक्शन लेती है। मतलब एक तरह से kcc का अगर लोन डिफॉल्ट हो जाता है, कोई फार्मर kcc का लोन नहीं भर पा रहा, तो उस केस में बैंक फिर फार्मर के अगेंस्ट क्या एक्शन ले सकती है। तो ये सारी की सारी चीजें इस वीडियो में हम kcc से रिलेटेड एक तरह से सारी चीजें डिस्कस करेंगे। अच्छा, अब kcc यानी किसान क्रेडिट कार्ड क्या है? ये किसान क्रेडिट कार्ड देखो, एक तरह से ये एक ना क्रेडिट कार्ड है, जैसे आपका नॉर्मल डेबिट कार्ड होता है बैंक का, है ना, जो कार्ड होता है, कुछ इस प्रकार से ही मान लो आप फार्मर हो, आप किसान हो, आप बैंक में गए, किसी भी बैंक में, आप प्राइवेट में जाओ, गवर्नमेंट में जाओ, जहां से आपका मन करे आप kisan credit card ले सकते हो। तो एक तरह से ये एक लोन है। लोन आपको कुछ इस तरह से दिया जाता है कि मान लो आपका लोन बैंक कहता है कि ठीक है जी हम आपको पैसा देने के लिए तैयार हैं, तो आपको एक कार्ड दे देगा, जैसे एटीएम कार्ड होता है वैसे ही एक कार्ड दे देगा। अब उस कार्ड से आप किसी भी एटीएम मशीन में जाके पैसा निकाल सकते हो, या फिर अगर आप चाहो तो बैंक में भी फॉर्म भर के पैसा निकाल सकते हो। तो एक तरह से ये इस प्रकार से आपको लोन दिया जाता है। अच्छा, अब कहने का मतलब यह कि मान लो आपको पांच लाख रुपए की लिमिट दे दी, मतलब आपने बैंक से आ, kisan credit card के लिए अप्लाई किया तो आपकी लिमिट बैंक कहता है कि पांच लाख रुपए की दे दी, ठीक है। तो पांच लाख रुपए का ऐसा नहीं कि सीधा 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 पांच लाख रुपया पूरा का पूरा आपके अकाउंट में डाल दिया और कह दिया कि ये लो जी इस पैसे को ले लो। पांच लाख रुपए की बैंक लिमिट बना के देता है। अब लिमिट में मतलब कहने का मतलब यह है कि पांच लाख रुपए आप ज्यादा से ज्यादा उस लोन का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन पूरे साल भर में लिमिट तो आपको पांच लाख की दी, आपने इस्तेमाल सिर्फ उसमें से एक लाख रुपए किया। यानी जो आपको बैंक ने किसान क्रेडिट कार्ड दिया उस क्रेडिट कार्ड से आप किसी भी एटीएम में गए और आपने पूरे साल भर में एक लाख रुपए का ही इस्तेमाल किया, तो आपने एक लाख रुपए का इस्तेमाल किया ना, जितना पैसे का आप इस्तेमाल करोगे केवल और केवल उतने ही पैसे के ऊपर आपको ब्याज देना पड़ेगा। हालांकि मान लो अगर किसी की लिमिट पांच लाख बनी है तो वो ज्यादा से ज्यादा पांच लाख रुपए इस्तेमाल कर सकता है, मतलब वो चाहे उसने एक लाख निकाला, एक लाख, एक लाख करके ऐसे पांच लाख ज्यादा से ज्यादा निकाल सकता है, लेकिन जितना उसने पैसा इस्तेमाल किया ब्याज सिर्फ और सिर्फ उतने ही पैसे पे उसको बैंक को देना पड़ेगा। तो पहली चीज कि ये एक तरह से लोन नहीं है, मतलब kcc को आप ये नहीं कह सकते कि लोन है, इसे आप एक तरह से ये कहो कि kcc एक तरह से लिमिट है, मतलब जितना आप इस्तेमाल करोगे, जैसे ओडी लिमिट होती है ना बैंक में, ओडी लिमिट, सीसी लिमिट बिजनेसेस के लिए, वैसे ही ये भी एक लिमिट है कि जितना कस्टमर इस्तेमाल, जितना फार्मर इस्तेमाल करेगा उतने के ऊपर ही उसे ब्याज देना पड़ेगा। ठीक है जी। मिनिमम एज क्या है, तो किसी की भी उम्र अगर अठारह साल है और वो खेती बाड़ी से जुड़ा हुआ है, हो सकता है कि उसकी खुद की जमीन हो या हो सकता है कि वो जमीन को ठेके पे लेके, मतलब टेनेंट वर्कर हो, मतलब उसने जमीन को किराए पे ले रखा है किसी से और वो वहां पे खेती कर रहा है, तो जरूरी नहीं है कि आपके नाम पे ही जमीन होनी चाहिए तभी आपको kcc का लोन मिलेगा। ठीक है, तो आप टेनेंट वर्कर भी हो सकते हो और ज़रूरी नहीं है कि आप जो है खेती बाड़ी ही करते हो कि फसल ही एक तरह से बोते हो और फसल को ही काटते हो तभी आपको kcc का लोन मिलेगा। आप हो सकता है कि एनिमल हस्बेंड्री से भी जुड़े हुए हो, हो सकता है कि आपका पोल्ट्री फार्म हो, तो मतलब अगर आप पशुपालन भी करते हो तो उस केस में भी kcc के अंदर आपको लोन मिल जाता है। ठीक है जी। अब एक चीज़ आती है कि मान लो कोई कहता है मेरे पास एक एकड़ ज़मीन है, कोई कहता है मेरे पास तीन एकड़ ज़मीन है, कोई कहता है मेरे पास दस एकड़ ज़मीन है, और कोई कहता है मेरे पास ज़मीन ही नहीं है, तो किसको कितने का ज़्यादा से ज़्यादा kcc का लोन मिलेगा। देखो kcc की <coughs> सॉरी kcc की जो लिमिट है वो इस बात पे डिपेंड करती है कि पहली चीज़ भाई देखो ऑब्वियस सी बात है, अगर किसी के पास ज़मीन ही नहीं है तो इसको तो बैंक ये बोलता है कि मतलब कोई भी बैंक है, आरबीआई की निर्देश ये है कि एक लाख साठ हज़ार रुपये तक अगर आपको kcc का लोन चाहिए या kcc की लिमिट आपको हो तो ज़्यादा बेहतर है। अगर आपको एक लाख साठ हज़ार रुपये तक की चाहिए तो इसके लिए कोई भी ज़मीन गिरवी रखना बैंक के पास ज़रूरी नहीं है। तो अगर कोई ऐसा फार्मर है जो बोलता है कि मैं तो जी ठेके पे ज़मीन ले रखी है और फिर मैं खेती बाड़ी करता हूं, तो कोई दिक्कत नहीं है, उसे ज़मीन गिरवी रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा उसे जो लिमिट मिलेगी वो एक लाख साठ हज़ार की मिलेगी। लेकिन उस केस में जो उसकी फसल रहेगी, जो वो फसल बो रहा होगा ना, उसके ऊपर बैंक एक चार्ज लगा देगा जिसका नाम रहेगा हाइपोथिकेशन। इसका साधारण भाषा में मतलब ये है कि ठीक है, जो ज़मीन के कागज है वो आप बैंक को मत दो क्योंकि आप एक लाख साठ हज़ार से ज़्यादा kcc की लिमिट नहीं ले रहे, लेकिन इस केस में जो आप फसल बो रहे हो उस फसल के ऊपर बैंक का चार्ज क्रिएट रहेगा, जिसे अंग्रेजी में हाइपोथिकेशन कहा जाता है, और हिंदी में साधारण भाषा मतलब यह है कि आपकी फसल बैंक के पास गिरवी रहेगी। अगर आप इन केस डिफॉल्ट कर देते हो तो वो फसल बेच के बैंक जो है अपना पैसा रिकवर कर सकता है। लेकिन भारत में फार्मर एक बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव इशू है, तो आप ना ही पकड़ के चलो, वो कहने का बस वो है कि हाइपोथिकेशन है। बैंक और या फिर कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इस देश में अच्छी ही बात है कि फार्मर के ऊपर मतलब आप ये पकड़ के चलो कि नहीं उसको कुछ कर सकता फार्मर को, ठीक है। तो कहने का बस ये है कि फसल आपकी गिरवी है, बस किताबी भाषाएं हैं कि फसल के ऊपर चार्ज है, तो वो उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है जी। अगर मान लीजिए आप चाहते हो मेरे को तो दस लाख का लोन चाहिए, पंद्रह लाख का, बीस लाख का, तो ये सिंपली इस बात पे डिपेंड करेगा। पहली चीज कि आपके पास जमीन कितनी है। जमीन इन द सेंस ऐसा नहीं कि मेरे पास दस एकड़ जमीन है, पंद्रह एकड़ जमीन है, उस जमीन की वैल्यू क्या है, मार्केट वैल्यू क्या है, ठीक है। पहली तो इस चीज के ऊपर डिपेंड रहेगी बात। दूसरी इस चीज के ऊपर बात डिपेंड करेगी कि आप जिस क्षेत्र में आप जो भी फसल बोते हो वो फसल की क्या वैल्यू है। हो सकता है कि आप आ, किसी महाराष्ट्र साइड जाते हो तो वहाँ कपास की खेती बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, और अगर मान लो आप नॉर्थ इंडिया में आते हो तो गेहूं की खेती बहुत ज़्यादा होती है। अब ये डिपेंड करेगा कि अगर आप कोई भी खेती कर रहे हो, चावल की कर रहे हो, किसी भी चीज़ की कर रहे हो, तो ये भी देखा जाएगा कि उसके आसपास पानी का क्या सोर्स है, मतलब आपका लैंड कितना फर्टाइल है, तो आप क्या फसल उगाते हो, आपका लैंड कितना फर्टाइल है। तीसरी चीज आपकी लैंड की वैल्यू क्या है, मार्केट वैल्यू क्या है। इन सभी चीजों के ऊपर डिपेंड करता है कि बैंक आपको ज्यादा से ज्यादा कितनी लिमिट देगा। अब जैसे मैं अपना एग्जाम्पल बताता हूं, मेरा जब एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, मतलब बेसिकली मैं चंडीगढ़ से हूँ, तो चंडीगढ़ एक तरह से कॉमन कैपिटल है पंजाब और हरियाणा की, ठीक है। तो मतलब एक कदम इधर रखोगे तो हरियाणा, एक कदम उधर रखोगे तो पंजाब है। तो मेरे जो चंडीगढ़ के आसपास या मान लो पूरे हरियाणा पंजाब को ही पकड़ लो, एवरेज अगर मान लो आप एक एकड़ लैंड की वैल्यू पकड़ोगे ना, कि वो भी वैसे लैंड बता रहा हूँ कि जो मैं पीछे पीछे की तरफ होते हैं, मतलब ज़्यादा नहीं, तो पकड़ के चलो कि 30 लाख से लेकर के 50 लाख रुपए एक एवरेज सॉरी एवरेज रेट है एक एकड़ लैंड का। अगर अगर मान लो आप जीटी रोड पे आ जाते हो, जैसे कि चंडीगढ़ दिल्ली हाईवे, या फिर पकड़ के चलो कि अमृतसर से जो दिल्ली हाईवे जा रहे हैं, पूरा जीटी रोड हो गया, इसके ऊपर अगर आपका कहीं ना कहीं लैंड आ रहा है तो इसकी तो कोई वैल्यू ही नहीं है, पचास पचास करोड़ का भी एक एकड़ लैंड है। तो चलो ये तो डिमांड हो गया, वरना एग्रीकल्चर लैंड पचास लाख रुपए का। जब मेरी पहली बार महाराष्ट्र में पोस्टिंग हुई ना, तो मैं तब तो कभी विजिट ही नहीं किया था, बिल्कुल स्टार्टिंग डेज की बात बता रहा हूँ, जब मेरे को एक हफ्ता ही हुआ होगा। तो वहाँ पे ना मतलब मेरे साथ जो मतलब जो जो मेरे को रिपोर्ट करते थे, वो मेरे को एक दिन बोला कि मतलब ऐसे ही मैंने बोला कि यार ये पैसे क्यों नहीं दे रहा, मतलब बैंक के, ठीक है, मतलब एक फार्मर था, बोला, मैंने उससे वैसे ही पूछा, मैंने कहा कितना एकड़ ज़मीन है इसके पास, बोला सर इसके पास ना बीस एकड़ ज़मीन है। मैं कहा यार बीस एकड़ ज़मीन, मेरे दिमाग में कैलकुलेशन आई यार एक एकड़ पचास लाख रुपए का है, तो मतलब ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पचास लाख पाँच करोड़, ये तो मैं दस करोड़ रुपए की ज़मीन है यार, ये अपना पाँच छः लाख रुपए का लोन नहीं दे रहा अपने को यार। तो उस टाइम मेरे को ऐसा लगता था। लेकिन महाराष्ट्र में जब आप जाओगे ना तो पकड़ के चलो कि पचास हज़ार रुपये से लेकर के एक लाख रुपए एकड़ भी आपको ज़मीन मिल जाएगी। कुछ कुछ इलाके ऐसे हैं, आप कुछ कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे ज़मीन बहुत महंगी, मतलब एक बहुत बड़ी स्टेट है ना महाराष्ट्र, कुछ कुछ इलाके ऐसे हैं कि जहाँ पे ज़मीन की कुछ वैल्यू ही नहीं है, इतना ड्रॉट अफेक्टेड एरिया है, मतलब सूखा पड़ा है। कुछ कुछ इलाके ऐसे हैं जहां पे आपको किसान करोड़पति मिलेंगे। आप नासिक साइड चले जाओ, वहां पे अंगूर की खेती होती है, अंगूर सीधे एक्सपोर्ट होते हैं, भारत में तो बेचते ही नहीं है वो लोग, करोड़पति हैं किसान। जलगांव का कुछ इलाका है जहां पे, जहां से तापी नदी जाती है, वहां बनाना की फार्मिंग होती है, सारे के सारे किसान करोड़पति हैं। आप कहोगे कि क्या इनकी लाइफ है। अच्छा, कुछ कुछ इलाके ऐसे हैं जैसे पाचोरा हो गया, वहाँ पे चालीस गाँव हो गया, धुलिया हो गया, नंदुरबार हो गया, ये सब ड्रॉट अफेक्टेड एरिया है, यहाँ पे पानी नहीं है, मतलब इतना सूखा इलाका है कि फार्मिंग की हालत बहुत ख़राब है। तो ये तो टोटली डिपेंड करेगा इस बात के ऊपर कि भैया आपके पास कितनी ज़मीन है, कि उस ज़मीन की वैल्यू क्या है। आप जो फसल, अब ऑब्वियस सी बात है जहां से तापी नदी निकल रही है और जहां पे कोई बनाना की फार्मिंग कर रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि लैंड वहां महाराष्ट्र के जलगांव में इतना फर्टाइल लैंड है कि आप उसको भाग करके जितनी मर्जी लिमिट दे दो, पता है कि इस फार्मर ने डिफॉल्ट करना ही नहीं है। तो इस इस चीज़, इन तीन चार फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि जी आपको ज़्यादा से ज़्यादा kcc के अंदर बैंक लिमिट देगा कितनी, ठीक है जी। चलो उसके बाद एक चीज़ आती है कि टेन्योर क्या है, मतलब जैसे मान लीजिए kcc का हमने लोन ले लिया, तो वैसे ये लोन हमें पाँच साल के लिए मिलता है, फाइव इयर्स के लिए मिलता है, लेकिन आरबीआई के हिसाब से इसे हमें हर साल रिन्यू करवाना ज़रूरी है। मतलब मान लीजिए मैंने आज kcc का लोन ले लिया, तो एक साल जैसे ही कंप्लीट हो गया तो कायदे से उसका जितना भी ब्याज बनता है ना, एक बार मेरे को बैंक को साल के अंदर जैसे साल कंप्लीट हो जाएगा, ये रिन्यू करवाना बहुत ज़रूरी है इस लोन को, ठीक है। और पाँच साल के बाद तो मतलब प्रॉपर ही रिन्यू होगा, आपको प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट एक बार पूरा का पूरा बैंक को देना होगा और एक नए सिरे से दोबारा आपका जो kcc का लोन है वो दोबारा बैंक इशू करेगा। और हर साल अगर मान लो आप हर साल रिन्यू करते हो ना, तो इसका एक एडवांटेज है कि कुछ कुछ सरकारी बैंक आपको दो परसेंट प्लस तीन परसेंट की छूट, यानी टोटल पाँच परसेंट की छूट दे देते हैं आपके रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। मान लो आपका kcc नौ परसेंट पे चल रहा है तो पाँच परसेंट तो बैंक अपनी तरफ से, मतलब सरकार इनको सब्सिडी दे देती है कि इसका फार्मर का लोन कम कर दो, आपको सिर्फ और सिर्फ चार परसेंट पे ही जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट चलता रहता है। मतलब आप समझ के बात को, अगर आप टाइमली साल के अंत में अपने kcc के लोन को रिन्यू कर लेते हो तो ठीक है, अगर आप रिन्यू नहीं करते तो फिर वही चीज़ है कि आपको फिर नौ परसेंट के हिसाब से ही वो लोन चलाना पड़ता है। ठीक है जी, रिन्यू के लिए कुछ खास नहीं करना पड़ता, बस केवाईसी चाहिए होती है फार्मर की, एक स्टैम्प पेपर चाहिए होता है सौ रुपये का, आपका जो भी ब्याज बनता है उसको आपको बैंक को एक बार देना होता है, टाइमली पूरा का पूरा क्लोज करना होता है इंटरेस्ट जो बन रहा होता है। उसके बाद जो बैंक का ऑफिसर होगा वो उसकी एक फील्ड विजिट रिपोर्ट रहेगी, मतलब आपके खेत में वो आएगा, देखेगा कि सब कुछ जैसा जैसा शुरू में बात खुली थी, जिस बिहाफ पे लोन दिया गया था वही लैंड है, आपने ऐसा तो नहीं कि उस लैंड को आगे ठेके पे दे दिया है, खुद फसल बो ही नहीं रहे हो उसके अंदर। तो जो चीज़ें हैं वो फील्ड विजिट रहेगी एक सिंपल सी, और कस्टमर एक रिक्वेस्ट लेटर लिख के देगा कि मैं अपने लोन को जो है रिन्यू करना चाहता हूँ, बस इतना सा काम रहता है। ठीक है जी, जो आपको डेबिट कार्ड मिलता है kcc के अंदर, ये रुपे वर्जन में डेबिट कार्ड होता है, इसकी कोई भी फीस आपको बैंक को नहीं देनी होती है, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। एक इंश्योरेंस, बहुत से फार्मर क्रॉप इंश्योरेंस से बचते हैं, पता नहीं क्यों बचते हैं, लेकिन ये बहुत ज़रूरी चीज़ है कि होता क्या है ना, कुछ कुछ स्टेट के अंदर तो आजकल गवर्नमेंट ही एक तरह से सब्सिडी की, कुछ कुछ स्टेट ही है कि गवर्नमेंट बोलती है कि क्रॉप इंश्योरेंस जो रहेगा वो हमारी तरफ से रहेगा, लेकिन मान लो अगर आप प्राइवेट लेना चाहते हो, कोई भी फार्मर है वो प्राइवेट क्रॉप इंश्योरेंस फसल बीमा लेना चाहता है तो उसे ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि फसल ख़राब हो जाती है, अनएक्सपेक्टेड बारिश हो जाती है कि पूरी की पूरी फसल ख़राब हो गई। अब कपास की खेती है, एकदम बारिश गिर जाए, ओले गिर जाए, तो अनएक्सपेक्टेड हो गया, सारी की सारी फसल ख़राब हो गई, तो ऐसे केस में फिर फार्मर के पास कुछ नहीं बचता। तो ऐसे में क्रॉप इंश्योरेंस होना ज़रूरी है। क्रॉप इंश्योरेंस का जो प्रीमियम बनता है वो आपकी जो आ, ये क्या बोलते हैं kcc की जो ब्याज होती है उसके साथ ही फिर एडजस्ट कर दिया जाता है और उसी के अंदर ही आपका जो क्रॉप इंश्योरेंस है वो एडजस्ट हो जाता है। ठीक है जी, चलो अब इसके बाद आ, क्या बोलते हैं, हाँ पहली चीज़, अगर मान लो आप एक लाख साठ हज़ार से कम का लोन लेते हो kcc का, तो इसमें आपको कोई भी ज़मीन गिरवी रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपकी फसल बैंक के पास गिरवी रहेगी, वो भी एक कहने की बात है बस। ठीक है जी। अच्छा, अगर मान लो आप एक लाख साठ हज़ार से ज़्यादा का लोन लेते हो तो इस केस में जो ज़मीन के कागज़ हैं वो आपको बैंक के पास गिरवी रखने पड़ेंगे। ठीक है जी। अगर आप तीन लाख तक का लोन लेते हो kcc में, तो इस केस में प्रोसेसिंग फीस कुछ भी नहीं लगती, जिसे हम फाइल चार्ज बोलते हैं ना कि लोन चाहिए तो प्रोसेसिंग फीस कुछ नहीं लगेगी, लेकिन तीन लाख से ऊपर का kcc का लोन लेते हो तो उस केस में 0.35% जो है आपको प्रोसेसिंग फीस पे करनी पड़ेगी। ठीक है जी। बाकी एक चीज़ और है, बहुत कंफ्यूजन होता है, kcc के अंदर हर छः महीने में एक बार ब्याज लगता है। अब देखो वैसे ब्याज अगर मान लो कोई भी लोन हम लेते हैं तो हर महीने ब्याज लगता है ना, लेकिन इसके अंदर जो आपके ऊपर ब्याज लगाया जाता है वो छः महीने में एक बार लगाया जाता है। तो इसका मतलब ये मत समझना कि ये सस्ता है, देखो ब्याज हर महीने ही लगता है, लेकिन आपसे वसूला छः महीने में एक बार जाता है। क्यों? क्योंकि अक्सर ये होता है ना कि फसल छः महीने के बाद कटती है, तो बैंक ये बोलते हैं कि हम छः महीने में इकट्ठा छः महीने का ब्याज आपसे ले लेंगे। तो मान लो पहली साइकिल अक्टूबर साइकिल आई, ठीक है, जो पहले पहला ब्याज लगता है वो अक्टूबर में लगता है, और मान के चलो वो महीना चल रहा है जून का, ठीक है, अब आप आज कहते हो कि मेरे को लोन क्लोज करना है, ठीक है, आप कहते हो कि ठीक है हो गया, बहुत से फार्मर, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, फार्मर आ जाएगा बैंक में, वो कहेगा, कुछ नहीं पूछेगा, वो बताएगा नहीं कि मेरे को लोन क्लोज करना है, वो कहेगा कि मेरा लोन कितना पड़ा है। तो जैसे ही कोई एम्प्लॉय अपना फिनेकल खोलेगा उसका बैंक का, तो वहाँ पे उसको दिखेगा कि चलो मान के चलो किसी का डेढ़ लाख रुपए का लोन चाहिए, अब वो जाके कह देगा कि डेढ़ लाख का लोन है। अब उसके अंदर मान के चलो कि अक्टूबर, फिर नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ठीक है, ये अक्टूबर से अप्रैल की साइकिल है, ठीक है, और अब ये मान लो जून में आया, तो अप्रैल के बाद मई का महीना मान लो जुलाई में आता है, ठीक है, तो मई और जून का महीना, इसका जो ब्याज होएगा ना, ये अभी तक सिस्टम में उसको दिख नहीं रहा होगा। ये कब दिखेगा? जब वो ये बोलेगा कि मेरे को अकाउंट क्लोज करना है, तब तो एम्प्लॉय चेक करके बताए कि आज की तारीख तक का ब्याज क्या है। ये बहुत बार ऐसा, बहुत बार ऐसा होता है, ठीक है। मान लो एम्प्लॉय ने कह दिया डेढ़ लाख रुपए, अब अगले दिन फार्मर ब्रांच में आएगा, वो कहेगा कि ये पकड़ो डेढ़ लाख रुपए, मेरा लोन कर दो क्लोज। अब उसके बाद जैसे ही वो क्लोज करेगा तो वो कहेगा कि यार अभी अभी तक तो लोन वो ब्याज दिख नहीं रहा था, लेकिन दो महीने का ब्याज, हालांकि वो अक्टूबर में दिखेगा, लेकिन दो महीने का ब्याज खड़ा तो है उसका। तो वो जैसे ही चेक करेगा वो कहेगा कि यार डेढ़ लाख नहीं है, एक लाख पचपन हज़ार रुपये है, पाँच हज़ार रुपये और ब्याज है। वो कहेगा कल तो डेढ़ लाख रुपये बताया था आपने। तो ये बहुत कंफ्यूजन होता है। मतलब कहने का मेरा मतलब ये है कि छः महीने के बाद बैंक इकट्ठा छः महीने का ब्याज वसूलता है, लेकिन मान के चलो आप तीन महीने के बाद ही जाते हो और कहते हो कि क्लोज कर दो, तो वो सिस्टम में दिखता नहीं है, लेकिन तीन महीने का ब्याज तो आपका खड़ा ही है ना बैंक के पास। तो पहली चीज़ तो जब भी जाओ तो बोलो कि आज तक का कितना ब्याज बन रहा है वो प्लीज़ मेरे को बता दो। तो वो वहाँ पे एक अलग, एक अलग सा एक सॉफ्टवेयर है, वहाँ से दिख जाता है कि आज तक का कितना ब्याज है। तो ये काफ़ी बार कंफ्यूजन हो जाती है उस केस में, ठीक है जी। और एक लास्ट क्वेश्चन ये आता है कि मान लो अगर कोई डिफॉल्ट कर देता है kcc के लोन का, तो उस केस में फिर क्या होता है? तो उस केस में देखो मेजरली सेटलमेंट होती है। ये भी डिपेंड करता है कि केस क्या है। मान लो अगर कोई फार्मर है, डेथ केस ही हो गया, अनफॉर्चुनेटली किसी की डेथ हो जाती है, तो उस केस में तो काफ़ी, मान लो किसी ने एक एग्जाम्पल लेते हैं कि दो लाख रुपए का लोन लिया, एक लाख रुपए का उसका ब्याज हो गया, तो टोटल लोन बैंक आएगा कि तीन लाख रुपए आपने देना है, ठीक है जी। जब सेटलमेंट होती है तो मेनली बैंक ये बोलते हैं कि ब्याज को तो गोली मारो, मूलधन मूलधन ही रिकवर कर लो। अब अगर तो मान लो डेथ केस है, ठीक है जी, फार्मर की अनफॉर्चुनेटली मान लो नेचुरल ही डेथ हो जाती है, तो उस केस में क्योंकि डेथ केस हो गया ना, तो जितना मूलधन, ब्याज को तो भूल ही जाओ, जितना मूलधन पड़ा है ना, इस पे भी बैंक आराम से सत्तर से अस्सी परसेंट की छूट दे देता है आराम से। इसका बीस परसेंट पे, यानी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट चालीस हज़ार रुपये के ऊपर पकड़ के चलो, ये सेटलमेंट हो जाएगी। चालीस हज़ार से भी कम में तीस हज़ार, बीस हज़ार में भी ये सेटलमेंट हो जाएगी अगर तो डेथ केस है। अगर मान के चलो कि फार्मर किसी कारणवश पैसा नहीं भर पा रहा, वही एग्जाम्पल ले लो कि दो लाख का लोन है, एक लाख रुपया ब्याज हो गया, अब फार्मर पैसा नहीं भर रहा, उसको मान लो एनपीए हो गया, नब्बे दिन हो गए पैसा नहीं भर रहा, एनपीए हो गया। जो जो केस पुराना होता जाएगा, बैंक वाले वैसे तो रोज घर आके बैठेंगे, वो वो परेशानी तो खैर एक अलग चीज़ है, पर जैसे जैसे केस पुराना हो गया, मान लो तीन सौ पैंसठ दिन हो गया, अभी तक फार्मर ने पैसा नहीं भरा, तो वही चीज़ है, ब्याज तो भूल जाओ क्योंकि सेटलमेंट होनी है। जितना मूलधन है इस पे भी बैंक आराम से पकड़ के चलो कि मूलधन का 50 से 60 परसेंट लेकर के बैंक ये चाहता है कि इस केस को क्लोज कर दिया जाए। तो ये वाला केस भी आपका एक से लेकर के सवा लाख रुपए या एक लाख रुपए तक के अंदर बैंक सेटलमेंट। बट सेटलमेंट क्या है, एक नेगोशिएशन है। कस्टमर कहेगा मैं कम से कम दूंगा, बैंक कहेगा ज़्यादा से ज़्यादा मेरे को दो, इस केस को क्लोज करो। बाकी इसके अलावा कुछ नहीं है। लीगल नोटिस आएंगे, सेक्शन 138 आएगा आपके पास, ठीक है, एक एलआरएन नोटिस आएगा और एक डीएलएन नोटिस आएगा। ये तीन नोटिस बैंक जो है कोर्ट से आपके आपके पास भेजता है, ठीक है। आप मतलब ये नोटिस आते हैं, बट अदरवाइज बैंक की इंटेंशन ये है कि फार्मर का मैटर है तो पता है कि बहुत ज़्यादा भारत में सेंसिटिव इशू है, तो बैंक अपनी तरफ से भी ये चाहता है कि ले दे करके मतलब ज़्यादा मसले में ना पड़े, क्योंकि फार्मर बहुत सेंसिटिव इशू है भारत के अंदर। तो इस केस में बैंक चाहता है कि ले दे के सेटलमेंट करके इस लोन को जो है जैसे तैसे क्लोज कर दिया जाए। तो ये सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी लोन से लेकर के अगर इन केस किसी की मजबूरी में डिफ़ॉल्ट कर जाता है या कोई पैसा नहीं भर पाता तो उस केस में काम कैसे होता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी kcc के ऊपर। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you.